Welcome to new lesson. आज के लेसन में हम दो छोटी छोटी चीजों के बारे में बात करेंगे जो कि आपके लिए काफी ज्यादा यूजफुल है। पहली चीज है उसमें से कि जब आप इधर कीवर्ड प्लानर पे जाते हो, जब भी आप keywords रिसर्च करते हो और डिस्कवर न्यू keywords आप करते हो, तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखता है start with the website, right. So अगर आप स्टार्ट विद द वेबसाइट करते हो, यहाँ पे मैं अपग्रेड का एग्जांपल ले रहा हूँ, तो मैंने अपग्रेड का ये कॉपी किया और यहाँ पे मैं पेस्ट करता हूँ और यहाँ पे करता हूँ यूज दिस एंटायर साइट, है ना, और मैं गेट रिजल्ट्स करता हूँ, तो आपको अपग्रेड के keywords पता चल जाएंगे कि अपग्रेड क्या क्या keywords यूज कर रहा है। ये नीचे दस है, इसको आप ओवरऑल कर दो, देखो अब ये पता चल जाएगा कीवर्ड क्या यूज कर रहा है और उसके मंथली सर्चेस क्या है। देखो upgrade certification, upgrade online test, data analytics upgrade, ठीक है। और यहाँ पे आप एवरेज मंथली सर्चेस से सॉर्ट कर लो, तो देखो अपग्रेड के, फिर free online courses with certificates, ये कीवर्ड भी यूज हो रहा है। डेटा साइंस ऑनलाइन कोर्स एक हजार से दस हजार, digital marketing course in Chennai एक हजार से दस हजार। तो आप ऐसे जाके यहाँ पे keywords डिस्कवर कर सकते हो और देन आप इसमें से अच्छे keywords ढूंढ के आ, अपने एड अकाउंट के लिए यूज कर सकते हो। देखो जैसे ये है फ्री आईटी कोर्सेज ऑनलाइन, तो अगेन ये कीवर्ड अच्छा नहीं है। अपग्रेड बैंगलोर, अपग्रेड कोर्सेज, देखो स्टार्टअप कोर्सेज, स्टार्टअप कोर्स, है ना। तो यहां से आपको वो सारे keywords पता चल जाएंगे जो आपका कॉम्पिटिटर यूज कर रहा है, अगर वो एसईओ कर रहा है या पेड सर्च एड्स रन कर रहा है, है ना। तो आप वहां से उनके keywords निकाल सकते हो जो भी वो लोग अपनी वेबसाइट पे यूज कर रहे हैं और उसे ट्रैफिक भेज रहे हैं, और देन आप उन keywords को अपने वेबसाइट पे अपने कैंपेन्स के लिए यूज कर सकते हो, ठीक है। दूसरी चीज जो आप कर सकते हो, जैसे आप अगेन अगर कीवर्ड प्लानर पे ही जाओगे तो you will see this thing, get search volume and forecast. तो अगर मैं सर्च वॉल्यूम एंड फोरकास्ट पे जाता हूं, है ना, और से मैं यहाँ पे मेरा कीवर्ड है क्रिकेट, मैं क्रिकेट बैट्स बेचता हूँ, ठीक है। तो मैंने किया यहाँ पे टाइप क्रिकेट और यहाँ पे मैंने किया गेट स्टार्टेड। तो गूगल बता रहा है मुझे कि भैया आपका अगर दो लाख तीस हजार रुपए आप खर्च करोगे तो आपको पैंतालीस हजार क्लिक्स आएंगे, राइट। और एक क्लिक आपको पड़ेगी पांच रुपए पंद्रह पैसे की, ठीक है। तो आप यहां से एक एस्टिमेट भी ले सकते हो कि आप किस कीवर्ड के लिए कितने पैसे खर्च करोगे तो आपको उससे कितने पैसे मिलेंगे, राइट। आपको उस पर कितने पैसे इन्वेस्ट करने हैं, तो आप यहाँ पे देख सकते हो। प्लस यहाँ पे एक अच्छी चीज गूगल ने दी हुई है, एड कन्वर्जन मैट्रिक, कि आपका कन्वर्जन रेट क्या रहता है। तो सपोज मैं कन्वर्जन मैट्रिक पे जाता हूं, मैं लिखता हूं मेरा कन्वर्जन रेट है पांच परसेंट का और एक कन्वर्जन की वैल्यू है मेरी सेवन एटी नाइन, ठीक है। और मैं इसको सेव करता हूं।
तो गूगल कह रहा है कि आप अगर दो लाख तीस हजार रुपए खर्च करोगे तो आपको अट्ठारह लाख रुपए का रिवेन्यू आएगा, है ना, प्रोवाइडेड कि मेरा कन्वर्जन रेट जो हमने डाला था वो डाला था पांच परसेंट और कन्वर्जन वैल्यू मैंने डाली थी सात सौ नब्बे रुपए, राइट। तो ये आप यहां से डेटा देख सकते हो और इसी डेटा का यूज करके आप कैंपेन भी बना सकते हो, इसी बजट के साथ आप कैंपेन भी बना सकते हो। तो सेम मैं यहाँ पे करता हूँ क्रिएट कैंपेन, और कैंपेन का नाम यहाँ पे मैं लिख सकता हूँ, सेम मैंने लिख दिया क्रिकेट बैट्स, और बजट लिख रहा है, ये रेकमेंड इतना कर रहा है, आप चाहो तो कुछ और रख सकते हो। सेम मैं रिकमेंडेड पे जाता हूँ और मैंने किया सेव। तो आप देखोगे गूगल अब एक कैंपेन बना देगा, यहां से आप व्यू कैंपेन कर सकते हो। अब जैसे आपने एक कैंपेन कहे, आप, आप वापस जाओ कैंपेन्स पे जाओ, देखो एक कैंपेन बना दिया गूगल ने क्रिकेट बैट्स, राइट। और आप इधर सेटिंग्स में जाके इसकी सारी सेटिंग्स चेंज कर सकते हो। देखो कैंपेन का नाम ये है, गूगल सर्च नेटवर्क है, यहाँ से हमने देख लिया, लोकेशन, लैंग्वेज आ गया, बजट और ये बिडिंग आ गई, देखो है ना, बिडिंग मैनुअल सीपीसी, और आप चाहो तो यहाँ से चेंज कर सकते हो। देखो हमने मैनुअल सीपीसी रखी हुई है, तो आप चाहो तो इसको ऐसे ही छोड़ सकते हो या चेंज कर सकते हो। अब सिमिलरली आप जा सकते हो यहाँ से एड ग्रुप में, है ना, एड ग्रुप में जाओ और यहाँ पे देखो keywords, गूगल ने कुछ keywords नहीं डाले, जस्ट एक कीवर्ड डाला है क्रिकेट, है ना। तो आप चाहो तो यहाँ पे keywords को चेंज कर सकते हो। अब ये ब्रॉड मैच है, आप इसे फ्रेज एग्जैक्ट मैच कर दो, अपने हिसाब से चेंज कर सकते हो। और एड्स एंड एक्सटेंशंस में जाओगे तो यहाँ पे कोई ऐड नहीं है, तो आप ऐड बना सकते हो, राइट। तो ये दो सिंपल सिंपल चीजें थी जो कि आप एक तो कॉम्पिटिटर के keywords देख सकते हो और दूसरी चीज आप सिंपल फोरकास्ट देख सकते हो और यहाँ से एड्स बना सकते हो, ठीक है। तो ये दोनों फंक्शन का यूज आप कर सकते हो अपने कैंपेन्स के लिए, अपने क्लाइंट्स के लिए, जो भी आप काम कर रहे हो, ठीक है जी। So that's it from this lesson, thank you so much for watching.